हैलो फ्रेंड्स मैं फुरकान खान और आप देख रहे हैं FM फीजन्स दोस्तों काफी दिनों से कोई वीडियो अप्लोड नहीं करी तो उसकी कुछ वजाए थी वजा नमबर एक तो ये थी कि कबूतर खराब चल ले थे कबूतर बिगड़ गए थे जैसा कि मैं दिवाली की चुटी मर गाऊं गया था तो मेरी एपसेंस में मेरे कबूतर बिगड़ गए थे तो सारे बच्चे ही बिगड़े थे बड़ा कबूतर कोई नहीं बिगड़ा बच्चों में बिमारी आए थी और कुछ मैं भी बिजी चल ला था तो कोई वीडियो अप्लोड नहीं कपाया कोशिश करूंगा कि इस वीडियो को आज ही अप्लोड कर दूं तो आप बने रही है वीडियो में लास्त तक और तो दोस्तों हुआ यह के दिवाली के बाद जितने भी बच्चे निकले होते कर दिये बच्चों ना खाना पीना बंद कर दिया और वो इंफेक्शन उनको जगड़ता चला गया और वो कमजोर होगे इसके बाद जोले मा आ गए बेकार होगे और मर गए तो अक्टूवर मन्त में मैंने जो आपके साथ ब्रीडिंग प्रोगे सेयर किया था उसमें सारे ह वो खत्म हो चुके हैं एक नहीं बचा उनमें से दो बच्चे अभी भी बिमार हैं उनको सेप्रेट किया हुआ है बाकी इन पर अभी इन में से बिमारी आल्मोस्त निकल चुकी है जो जो चीजे मैंने इस्तमाल की है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा बाकी देखते हैं जोड़ी लापरवाई हो गई इसलिए कबूतर बिगड़ गए अधरवाइज मेरे कबूतर में बिमारी नहीं आती है अब से दो साल पहले बिमारी आई थी मेरे कबूतरों में तकरीबन 25-30 कबूतर मरे थे उसमें उसके बाद से मैंने बहुत इनका ट्रीटमेंट प्रॉप करीज सब करेंगें अंदे आखेंगा। जो भी नए अंडे रखेगा और डमी आएक रख दूमान के नीचे तब तक यह वाइरस नहीं निकलेगा ना आखो वाला तब तक मैं इसमें ब्रीडिंग कराऊंगा नहीं और दोस्तों कुछ साजानपुरी कभूतर भी मेरे पास आगये हैं नीले साजानपुरी कभूतर आप शौक करें अंडे रखवाने वाला है कभूतर चलिए दोस्तों एक शाजानपुरी कभूतर का शौक करें जो मेरे पास आये हैं यह नीला साजानपुरी कभूतर है यह देगे कितनी चोटी सी चौचे इसकी बड़ा ही अच्छे वजूद में कभूतर है मैं छोड़ कर भी द यह भी मतलब 60% ठीक हो गए बाकी यह सेपरेट ही रहेंगे वैसे इनको में छट पर रखता भी नहीं हूं लॉबी में ले जाकर रखते दाउन नीचे चलिए दोस्तों यह थी आज की अपडेट जिसमें मैंने बताया के पिछले दो तीन वीक में क्या के गटा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक जरूर कर देना और जिन दोस्तों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ने कहा हो चैनल को सब्सक्राइब करें ओके फ्रेंड्स थैंक्यू फो वाचिंग